नमस्कार, NagpurHulchal में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
महानगर में निर्माण कार्य करना और मेट्रो सेवा से नागरिकों को जोड़ना चुनौतीपूर्ण कार्य है। परिवहन सेवा के माध्यम से इसमें सफलता प्राप्त की जा सकती है। नागपुर मेट्रो ने इस चुनौतीपूर्ण कार्य को फीडर सर्विस के माध्यम से साध्य किया है। ये जानकारी महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित ने दी। उन्होंने कहा कि हाल ही में नागपुर मेट्रो को मल्टी मॉडल इंटीग्रेशन एमएमआई का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ है। Doctor Dikshit world expo Dubai 2021 में स्मार्ट एंड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्टेशन विषय पर आयोजित चर्चा सत्र में संबोधित कर रहे थे। डॉक्टर दीक्षित ने दुबई एक्सपो में मेट्रो नियो और नागपुर मेट्रो एमएमआई का प्रदर्शन किया। उन्होंने कहा कि मेट्रो नियो टीयर 2 और टीयर 3 भारतीय शहरों के लिए एक नया और किफायती मास ट्रांसपोर्ट साधन है। महामेट्रो द्वारा नासिक में मेट्रो नियो तकनीक लागू की गई है। चर्चा मॉडरेटर डॉक्टर ओपी अग्रवाल ने सर्वश्रेष्ठ मेट्रो फीडर सेवा का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने के लिए डॉक्टर दीक्षित की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि नागपुर मेट्रो ने बेहतरीन दर्जे की मॉडल फीडर सर्विस बनाई है, जिसका अनुसरण अन्य महानगरों और उनके मेट्रो प्रकल्प को भी करना चाहिए। समर्पण सेवा समिति के सचिव नरेश जुम्मानी व उपाध्यक्ष मनोज अग्रवाल ने अमर शहीद संत भगत कंवर राम की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर शहीदी दिवस मनाया। 1 नवंबर उन्नीस सौ उनचालीस का दिन मानवता के इतिहास में अति कलंकित और दुखदायी रहा। मांझा दम के दरबार में भाई गोविंद राम जी के वर्सी महोत्सव में भजन के पश्चात दादू नगर में किसी बालक के नामकरण अवसर पर पहुंचे। भजन के पश्चात भोजन करने के समय उनके हाथ से कौर छूट गया। संत मन ही मन प्रभु की माया को समझते हुए उनकी कृपा का स्मरण करते रहे और उन्होंने समक्ष रखी भोजन की थाली एक और कर दी। अपनी भजन मंडली के साथ संत कंवर राम जी गाड़ी बदलने की दृष्टि से रात्रि 10 बजे रुक जंक्शन स्टेशन पर पहुंचे। दो बंदूकधारियों ने आकर उन्हें प्रणाम किया और अपने कार्य सिद्धि के लिए संत जी से दुआ मांगी। संत जी रेल के डिब्बे में प्लेटफॉर्म की दूसरी ओर वाली सीट पर खिड़की से सट कर बैठ गए और अपनी मंडली के एक साथी से अखबार जोर जोर से पढ़कर सुनाने को कहा। उन्होंने अपने अंगरक्षकों की बंदूकें ऊपर की सीट पर रखवा दी। अंधेरी रात में गाड़ी के चलते ही बंदूकधारियों ने संत जी को निशाना बनाकर गोलियां दाग दी। सिंध की पावन धरती एक महात्मा के पवित्र खून से रंग दी गई। आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत आयोजित कार्यक्रमों की श्रृंखला में दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur एवं कर्नाटक साहित्य संघ बिदर द्वारा बीकेडीबी समारोह हॉल बसवेश्वर चौक के पास बसव कल्याण कर्नाटक में 31 अक्टूबर को 2021 को राष्ट्रीय बहुभाषी कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया। ये सम्मेलन सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर आयोजित किया गया।
इस सम्मेलन में आजादी का अमृत महोत्सव एवं सरदार वल्लभ भाई पटेल पर आधारित कविताओं की प्रस्तुति दी गई। इस सम्मेलन का उद्घाटन बसव कल्याण के विधायक शरणु सलगार, भुवनेश पाटिल, आईएएस कमिश्नर बीदर गरिमा पनवार पाटिल, आईएएस सहायक कमिश्नर बसव कल्याण, हुमनाबाद के वरिष्ठ कवि डॉक्टर सोमनाथ यलवार, स्नातकोत्तर और अनुसंधान केंद्र कन्नड़ केआरआई कॉलेज बीदर के निदेशक एवं कर्नाटक साहित्य संघ के अध्यक्ष डॉक्टर जगन्नाथ हेब्बले, सुश्री गणबिका पाटिल, अध्यक्ष बसवेश्वर कल्याण समिति एवं दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र नागपुर के प्रशासन एवं लेखा अधिकारी दीपक पाटिल की उपस्थिति में दीप प्रज्वलन कर किया गया। राष्ट्रीय बहुभाषी कवि सम्मेलन में मराठी, हिंदी, उर्दू, कन्नड़, तेलुगु, छत्तीसगढ़ी एवं राजस्थानी भाषा में निम्नलिखित राज्य के नामांकित कवियों ने कविताओं का पठन एवं गायन किया। इस राष्ट्रीय बहुभाषी कवि सम्मेलन में चार राज्यों के पंद्रह कवियों ने शिरकत की। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में दीपावली की छुट्टियां लगने से पूर्व स्कूल ने इको फ्रेंडली दीपावली पर्व मनाया। कक्षा नौवीं एवं दसवीं के विद्यार्थियों ने लक्ष्मी पूजन किया। अन्य कक्षाओं के विद्यार्थियों ने ऑनलाइन इको फ्रेंडली दिवाली मनाई। बच्चों ने रंगोली बनाई, आकाशदीप बनाए, डेकोरेट दीप के साथ अपने अपने वीडियो शेयर किए। दीपावली क्यों मनाई जाती है ये जानकारी निबंध स्पर्धा के द्वारा समझाने की एक सार्थक पहल की। बच्चों ने दीप पर्व पर स्वरचित कविताएं एवं लेख भी स्कूल के साथ साझा किए। दीप पर्व का आकर्षण बच्चों के द्वारा निर्मित बुलेटिन है। इको फ्रेंडली दीप कार्यक्रम में सम्मिलित सभी विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र प्रदान किए जाएंगे। इको फ्रेंडली दीप पर्व के आयोजन का एकमात्र उद्देश्य विद्यार्थियों में जागृति पैदा करना है। आतिशबाजी के दौरान होने वाली लापरवाही से उन्हें सजग करना है। पर्यावरण प्रदूषण एक गंभीर समस्या बन चुकी है। पटाखों की वजह से वायुमंडल प्रभावित होता है। विद्यार्थियों से ये भी अपील की गई है कि वे पर्यावरण संरक्षण में सहभागी बने। कार्यक्रम के सफलतार्थ सभी शिक्षकों ने प्रयास किया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने ऑनलाइन इको फ्रेंडली स्पर्धा में सम्मिलित सभी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। सभी अभिभावकों को दिवाली की शुभकामनाएं प्रदान की। उन्होंने सभी का शुक्रिया अदा करते हुए ऐसे ही सहयोग की उम्मीद जताई। संस्था के संस्थापक पूर्व कृषि मंत्री रणजीत बाबू देशमुख एवं कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर आशीष देशमुख ने सभी को दीप पर्व की शुभकामनाएं प्रदान की। शहर का जाना माना प्रतिष्ठान दारोटकर श्री मेहर ज्वेलर्स वर्षों से अपने ग्राहकों को शुद्धता और विश्वास की कसौटी पर खरी ज्वेलरी और उत्तम सेवाएं प्रदान कर रहा है। 50 साल के बाद अब दारोटकर श्री मेहर ज्वेलर्स की कमान अब परिवार की तीसरी पीढ़ी के हाथ आ गई है। आधुनिक व्यवहार्य का नवीनीकरण करके दारोटकर ने नए फैशन के अनुसार आभूषण बनाने के लिए दिवाली के आकर्षक आभूषणों की एक श्रृंखला शुरू की है। धनत्रयोदशी सोना और चांदी खरीदने का एक शुभ समय है। ज्वेलरी जैसे temple jewellery, kundan jewellery, antique jewellery, diamond jewellery के साथ साथ लाइट वेट नेकलेस सेट, चूड़ी आदि इस उद्देश्य के लिए बनाए जाते हैं।
शुभ क्षण के लिए शुद्ध सोने के सिक्के संलग्न भी उपलब्ध है। हीरे के गहने आईजीआई प्रमाणित है और बाय बैंक गारंटी के साथ आते हैं। दारोडकर्स श्री मेहर ज्वेलर्स के धर्मपेट स्थित शोरूम की विशेषता ये है कि यह एंटीक जड़ाऊ jewellery, diamond jewellery, heavy weight jewellery तथा एक औरत की सुंदरता में चार चाँद लगाने वाला अनकट पोल की कलेक्शन, नई पीढ़ी को आकर्षित करने वाला ग्रीन ज्वेलरी सिग्नेचर कलेक्शन शामिल है। यहाँ ग्राहकों की सुविधाओं का विशेष ध्यान रखा गया है। रेलवे प्रशासन द्वारा यात्रियों की बेहतर सुविधा व अधिकाधिक यात्रियों को कंफर्म बर्थ उपलब्ध कराने हेतु दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे से चलने वाली गाड़ी संख्या शून्य दो दो पाँच एक शून्य दो दो पाँच दो यशवंतपुर कोरबा यशवंतपुर स्पेशल गाड़ी में एक अतिरिक्त स्लीपर कोच की सुविधा दी जा रही है। यशवंतपुर से 2 से 30 नवंबर 2021 तक तथा कोरबा से 4 नवंबर से 2 दिसंबर 2021 तक उपलब्ध रहेगी। इस सुविधा की उपलब्धता से इस गाड़ी में यात्रा करने वाले अधिकाधिक यात्री लाभान्वित होंगे। केंद्रीय सतर्कता आयोग के निर्देशानुसार सार्वजनिक जीवन के उच्चतम सिद्धांतों के लिए प्रतिबद्धता एवं स्वतंत्र भारत 75 सत्यनिष्ठ से आत्मनिर्भरता की संकल्पना हेतु पंजाब नेशनल बैंक मंडल कार्यालय Nagpur से 26 अक्टूबर से 1 नवंबर 2021 तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह का आयोजन किया गया। बैंक के समस्त शाखा कार्यालयों में संबंधित कार्यालय प्रभारी द्वारा वरिष्ठ अधिकारी की उपस्थिति में स्टाफ सदस्यों के साथ प्रतिज्ञा लेकर सतर्कता जागरूकता सप्ताह प्रारंभ किया गया। संजय मंडपे उपमंडल प्रमुख Nagpur की विशेष उपस्थिति में ममता वारके राजभाषा वरिष्ठ प्रबंधक द्वारा मंडल कार्यालय Nagpur में स्टाफ सदस्यों के साथ प्रतिज्ञा ली गई। इस अवसर पर शाखाओं के स्टाफ सदस्यों के लिए सतर्कता निवारक पोर्टल एवं बैंक के विभिन्न पोर्टलों की रिपोर्टिंग पर हिंदी में विशेष कार्यशाला का आयोजन किया गया। बैंक द्वारा स्टाफ सदस्यों के मध्य सतर्कता जागरूकता सप्ताह के अंतर्गत ऑनलाइन प्रश्नोत्तरी तो मंडल के अंतर्गत कापसी और कन्हान ग्रामीण शाखाओं में ग्रामवासियों के लिए ग्राम सभा का आयोजन किया गया। उक्त ग्राम सभा में सचिन कसारे, वरिष्ठ प्रबंधक कृषि द्वारा भ्रष्टाचार मुक्त भारत करने हेतु प्रतिज्ञा दिलाई गई। साथ ही ग्राहकों को बैंक की इंटरनेट बैंकिंग सेवा की जानकारी देते हुए पीएनबी वन ऐप को सुरक्षित और उपयोगी बताया। वित्तीय सेवा विभाग, भारत सरकार और अग्रणी जिला कार्यालय Nagpur में 26 और 27 अक्टूबर 2021 को बैंक ऑफ इंडिया के क्षेत्रीय कार्यालय किंग्सवे Nagpur में एक बैठक आयोजित की गई। कार्यक्रम में विभिन्न बैंक स्टॉलों और सरकारी प्रायोजक संगठनों द्वारा बैंकों द्वारा संचालित विभिन्न ऋण योजनाओं और विभिन्न सरकारी योजनाओं के साथ साथ सभी बैंकों से बहुत कम ब्याज दरों पर वाणिज्यिक ऋण की जानकारी दी गई। विभिन्न उत्पादों और हस्तशिल्प स्टॉलों के साथ प्रमुख स्वयं सहायता समूह भी मौजूद थे। Nagpur के अपर कलेक्टर शिरीष पांडे, जेएस रवि कुमार, महाप्रबंधक बैंक ऑफ इंडिया प्रधान कार्यालय जिला ग्रामीण विकास एजेंसी परियोजना निदेशक Vivek Ilme, zonal manager bank of India Nagpur zone Santosh S, प्रमुख जिला प्रबंधक पंकज देशमुख उपस्थित थे। सभी गणमान्य व्यक्तियों का स्वागत संतोष एस ने किया था। उन्होंने शिविरों में सक्रिय भागीदारी के लिए सभी बैंकों और सरकारी संस्थानों की सराहना की और Nagpur जिले के सभी लोगों से इस कार्यक्रम का लाभ उठाने की अपील की। इस अवसर पर अपर कलेक्टर ने 26 अक्टूबर को क्रेडिट आउटरीच कार्यक्रम का उद्घाटन किया और सभी लोगों से विभिन्न सरकारी निगम प्रायोजित योजनाओं, एमएसएमई और अन्य ऋण योजनाओं का लाभ उठाने की अपील की। पदाधिकारियों की नियुक्ति के लिए 30 अक्टूबर 2021 को हुए वीसीएमडब्ल्यूए चुनाव में विनय धर्माधिकारी और ललित गांधी को क्रमशः 2021-2022 टीएस की अवधि के लिए अध्यक्ष और सचिव के रूप में चुना गया है। चुनाव अधिकारी प्रशांत उगेमुगे और आशीष फडणवीस ने घोषणा की है कि मैसर्स विनकॉम सिस्टम्स के विनय धर्माधिकारी को अध्यक्ष, मेसर्स माइक्रोचिप सिस्टम्स के दिनेश नायडू को उपाध्यक्ष, मेसर्स यूनिवर्सल बिजनेस सिस्टम के ललित गांधी को सचिव के रूप में चुना गया है। मेसर्स विद्यासागर इंटरप्राइजेज के रंजित उमाठे सहसचिव एवं मेसर्स सुरभि इंटरप्राइजेज के प्रशांत बुलबुल को कोषाध्यक्ष के रूप में चुना गया है, जबकि मैसर्स इम्पैक्ट सर्विसेज के संजय चौरसिया, मैसर्स सारा डिजिटल स्टूडियो के रोहित जायसवाल और प्रिंटेक मल्टी सॉल्यूशन के शहजाद अख्तर ये तीनों कार्यकारी समिति के सदस्य चुने गए। विदर्भ कंप्यूटर और media dealers welfare association VCMWA देश के प्रमुख IT association में से एक है एवं एसोसिएशन में मध्य भारत के 125 से अधिक प्रमुख IT उद्यमी सदस्य हैं। वीसीएमडब्ल्यूए कॉम्पैक्स के आयोजन के लिए Nagpur व आसपास के क्षेत्रों में विख्यात है और जो पिछले 28 वर्षों से मध्य भारत में इस हर वर्ष बेसब्री से प्रतीक्षित IT प्रदर्शनी का आयोजन करते आ रहे हैं। हिंगना तालुका में किन्नी धनोली से खैरी पन्ना से सड़क का भूमि पूजन पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग द्वारा किया गया था। जिला परिषद कोष तीन हजार चौप के तहत जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग के प्रयासों से 30 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। इस समय जिला परिषद महिला एवं बाल कल्याण सभापति उज्ज्वला बोढारे, जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, पंचायत समिति सदस्य सुनील बोंदाड़े, रूपाली खाड़े, रांकापा तालुका अध्यक्ष प्रवीण खाड़े, कृषि उपज मंडी समिति के निदेशक हिंगना भाऊराव बोदाड़े, किन्नी धानोली की सरपंच आशा निघोट, उपसरपंच संगीता भोपे, खैरी पन्नासे की सरपंच उषा पन्नासे, पुष्पा पन्नासे, पूर्व सरपंच बेबीदाई तिलपाले, भरत भोपे, माणिकराव निघोट, मंगेश निघोट, मनोज निघोट, तुकाराम उमरेडकर, छत्रपाल मोरे, झामाजी भोपे, सुरेश वाकड़े, राकेश तिलपाले, सतीश निघोट, शंकरराव मुरमारे, प्रवीण उमरेडकर, रुपेश उमरेडकर, तुकाराम मांडवे, रमेश खड़ेकर, नागरिक खैरी पन्नासे और किन्नी धानोली के गांव के ग्रामवासी बड़ी संख्या में मौजूद थे। शहर में लक्ष्मीनगर इतवारी महल एयरपोर्ट पर रोकड़े ज्वेलर्स ने अपने शोरूम में अपनी बरसों की परंपरा कायम रखते हुए दीप पर्व के स्वागत के लिए बेहद चुनिंदा फेस्टिव ज्वेलरी पेश की है, जो सभी महिलाओं को देखते ही पसंद आ रही है। धनतेरस के साथ साथ दिवाली जैसे त्योहारों के लिए रोकड़े ज्वेलर्स में शानदार ऑफर, बिल्कुल नए और अनोखे ज्वेलरी कलेक्शन देखने को मिल रहे हैं। खासतौर पर त्योहारों एवं वैवाहिक समारोह जैसे अवसरों के लिए तैयार किए गए इन आभूषणों में बेहद खास डिजाइन देखने को मिल रही है।
रोकड़े ज्वेलर्स में हॉलमार्क ज्वेलरी पर शुद्धता की शत प्रतिशत गारंटी दी जा रही है। इससे ग्राहक निश्चित होकर अपने मनपसंद डिजाइन चुन सकते हैं। त्योहारी सीजन को देखते हुए स्वर्ण आभूषणों की दिलकश डिजाइन व नए पैटर्न की पार्टी वेयर ज्वेलरी एक नजर में ही ग्राहकों की पसंद बन रही है। चाहे एक्सक्लूसिव ज्वेलरी आइटम हो या पारंपरिक, हर गहना खूबसूरती से तराशा गया है और इस पर उकेरी गई डिजाइन बेहद कलात्मक है। त्योहारी सीजन पर एक्सक्लूसिव डिजाइन की विशेष मांग रहती है, इसलिए रोकड़े ज्वेलर्स में एक से बढ़कर एक डिजाइन प्रस्तुत किए गए हैं। लोहा पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की 146वीं जयंती पर पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा कार्य करने वाले 146 महानुभावों को अंतर्राष्ट्रीय यूनिटी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया, जिसमें महानगर के डॉक्टर बालकृष्ण महाजन को रक्तदाता, रंगकर्मी एवं साहित्यकार के योगदान पर अंतर्राष्ट्रीय यूनिटी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया, जिसके लिए पूरे विश्व से नॉमिनेशन प्राप्त हुए थे। इस उपलब्धि पर अनेक संस्थाओं ने डॉक्टर महाजन को बहुत बधाई दी। बिजली कैसे पैदा होती है, इसकी जानकारी नागरिकों को देने के लिए कोराडी थर्मल पावर स्टेशन के पास एक एनर्जी एजुकेशन पार्क स्थापित किया जाएगा। इस पार्क के माध्यम से लोग बिजली उत्पादन, पारेषण और वितरण प्रणाली की पूरी प्रक्रिया जान सकेंगे। साथ ही नागरिकों को बिजली बचाने का संदेश दिया जाएगा। इस परियोजना पर 125 करोड़ रुपए की लागत आएगी और परियोजना की मंजूरी के लिए एक प्रस्ताव तैयार कर सरकार को भेजने के निर्देश पालक मंत्री नितिन राउत ने संबंधित अधिकारियों को दिए। इस अवसर पर नगर सुधार प्रन्यास के सभापति मनोज कुमार सूर्यवंशी, अधीक्षण अभियंता लीना उपाध्याय, वास्तुकार अशोक मोखा, कार्यपालक अभियंता प्रशांत भंडारकर सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे। राउत ने कहा कि कोराडी के महालक्ष्मी जगदम्बा मंदिर में लाखों श्रद्धालु आते हैं। इस क्षेत्र से सटे थर्मल पावर प्लांट को देखकर लोगों में उत्सुकता है कि बिजली कैसे पैदा होती है। क्षेत्र में महाऊर्जा पार्क के निर्माण से नागरिकों को बिजली के उत्पादन, पारेषण और वितरण की प्रक्रिया की पूरी जानकारी होगी। वैकल्पिक रूप से लोगों को बिजली बचाने का संदेश भी दिया जाएगा। इससे नागपुर जिले के विकास को गति मिलेगी और साथ ही रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होंगे। शहर के चौदह गार्डन में छोटे पैमाने पर अपशिष्ट जल उपचार परियोजना को विकसित करने की प्रक्रिया नागपुर मनपा ने शुरू कर दी है। इस प्रोजेक्ट के जरिए गंदे पानी का ट्रीटमेंट कर पानी को स्वच्छ किया जाएगा। ये जल उद्यान भवन निर्माण के लिए उपयोग में लाया जाएगा। इससे शहर में 40 लाख लीटर पेयजल की बचत होगी। ये बात महापौर दयाशंकर तिवारी ने स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के तहत मनपा की ओर से प्रभाग 19 गांधीबाग गार्डन में लघु सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के लोकार्पण समारोह में कही। समारोह में विधायक प्रवीण दटके, विकास कुंभारे एवं मोहन मते विशेष रूप से उपस्थित थे। महापौर ने कहा कि नागपुर मनपा देश की पहली महापालिका है, जहां चौदह पार्कों में अपशिष्ट जल पुनर्शोधन परियोजनाएं स्थापित की जाएगी। महापौर ने कहा कि गांधीबाग उद्यान के नीचे बहने वाले नाले के पानी को शोधित कर पार्क में इस्तेमाल किया जाएगा। समारोह में मनपा स्वास्थ्य समिति सभापति महेश महाजन, गांधीबाग जोन सभापति श्रद्धा पाठक, मंगलवारी जोन सभापति प्रमिला मथरानी, पूर्व मेयर संदीप जोशी, सत्तारूढ़ दल के उपनेता नरेंद्र बाल्याबोरकर, स्वास्थ्य समिति के पूर्व सभापति व वरिष्ठ पार्षद वीरेंद्र कुकरेजा, गांधीबाग जोन के सहायक आयुक्त अशोक पाटिल मौजूद थे।
ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर दो हज़ार चार सौ चौसठ वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख सैंतीस हजार आठ सौ पचास रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 10 मामलों में 10 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे नौ हजार सत्तर रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में 11 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे नौ हजार तीन सौ चालीस रुपए का जुर्माना वसूला गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने ये आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। आम आदमी पार्टी Nagpur के तत्वावधान में दीवा कंदील आंदोलन किया गया। लोग पिछले दो साल से कोरोना महामारी के कारण अंधेरे में दिवाली मना रहे हैं। अब जब कोरोना थम रहा है तो जनता दिल खोलकर दिवाली मनाने को तैयार है, लेकिन बिजली वितरण कंपनियों ने लोगों के बिजली कनेक्शन काटने के लिए व्यापक अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान को तुरंत बंद कर देना चाहिए। इस साल कम से कम लोगों के घरों में दीपावली को अंधेरा ना करें। इसके लिए आम आदमी पार्टी Nagpur द्वारा दीवा कंदील आंदोलन किया गया। आंदोलन का उद्देश्य सरकारी जनविरोधी नीतियों के विरोध कर आम जनता को जागरूक और उन्हें निजात दिलाना था। आज पूरे भारत में सबसे महंगी बिजली हम खरीद रहे हैं, जो बिजली उत्पादक राज्य है, फिर भी जनता बिजली समस्या को लेकर परेशान है। यह हम सभी के साथ अन्याय है। सरकार जनहित पर नीतियां बनाकर लोगों को इस परेशानी से निजात दिलानी चाहिए। कोरोना काल में लोगों को बिजली बिल संबंध पर काफी परेशानी हुई, पर सरकार ने कुछ नहीं किया। इस आंदोलन में प्रमुखता से विदर्भ संगठन मंत्री आकाश सपेलकर, तौसीफ कुरैशी, सलमान शेख, इमरान कुरैशी व अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। Nagpur जिले के पेंच, करांडला, मोगरकसा जैसे पर्यटन स्थलों की ओर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों को आकर्षित करने हेतु एक व्यापक नीति तैयार की जाए। इस आशय के विचार डॉक्टर नितिन राउत ने व्यक्त किए। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने सोमवार को जिलाधिकारी कार्यालय में वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक बुलाई। इस अवसर पर विधायक आशीष जायसवाल, जिलाधिकारी आर विमला, जिला परिषद के मुख्य कार्यपालन अधिकारी योगेश कुंभेजकर, वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। Nagpur जिले का जंगल मध्य प्रदेश से सटा हुआ है। मध्य प्रदेश में अभयारण्य और जंगल सफारी बड़ी संख्या में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों को आकर्षित करते हैं, लेकिन अच्छी जगह होने पर भी पर्यटकों की संख्या यहाँ अक्सर कम होती है, राउत ने कहा। इस संदर्भ में पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए वहाँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर की नागरिक सुविधाएं स्थापित की जानी चाहिए। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए विस्तृत रिपोर्ट तैयार की जाए। उन्होंने कहा कि इससे Nagpur जिले के विकासों को बढ़ावा मिलेगा और रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होंगे। उन्होंने पर्यटन क्षेत्र में निर्बाध विद्युत आपूर्ति के लिए नए सब स्टेशन स्थापित करने के निर्देश दिए।
जिला विधि सेवा प्राधिकरण व युवा करियर के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित कार्यक्रम में नवीन चंद्र रेड्डी ने कहा कि कोरोना काल में जिन लोगों के ऊपर से माता पिता का साया हट गया था, उनके लिए जिला विधि सेवा प्राधिकरण व युवा करियर ने मिलकर जो उपक्रम हाथ में लिया, वह समाज के सामने सकारात्मक परिणाम सामने ला रहा है। स्वर्गीय बाबूजी अरुण लक्ष्मणराव थूल के प्रथम स्मृति दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में विद्यार्थियों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें वितरित की गई। इसमें नर्सरी से ग्रेजुएशन के कुल 40 विद्यार्थी व 10 विद्यार्थी गंगा जमुना से शेल्टर होम में रह रहे थे, उन्हें पुस्तकें बांटी गई। कोरोना काल में निस्वार्थ भावना से कार्य करने वाले डॉक्टर का कोविड योद्धा के रूप में सत्कार किया गया। सत्कार मूर्ति डॉक्टर संदीप शिंदे को सम्मानित चिन्ह वितरित किया गया। धर्मपेट निवासी पीयूष मड़के को लोक सेवा आयोग की परीक्षा में देश में 723वीं रैंक आने पर उन्हें भी सम्मानित किया गया। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने सभी विद्यार्थियों को हिम्मत हारे बिना शिक्षा लेने का आह्वान किया। पूर्व न्यायाधीश सी ए थूल ने कहा कि सरकार द्वारा कोरोना काल में माता पिता गंवाने वाले बच्चों को पाँच लाख तथा सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार पचास हजार रुपए की मदद जल्द पहुंचाने और योजना की जानकारी सभी तक पहुंचाने का आह्वान किया। सोमवार को काटोल कृषि उत्पन्न बाजार समिति के बाजार यार्ड में संतरा खरीदी शुरू की गई। इस दौरान सभापति चरण सिंह ठाकुर की प्रमुख उपस्थिति में उपसभापति गंगाधर राव झलके, संचालक दिनेश ठाकरे के हाथों पूजन कर किसानों को दुपट्टा टोपी देकर सत्कार किया गया। संतरा व्यापारी राजन देशमुख, जीवन चरडे, मनीष पालीवाल, अभिजीत मानकर ने बोली द्वारा संतरे की खरीदी की। संचालक मोहन मुन्ने, दिगंबर धवड़, किशोर गाढ़वे, यादव तातोड़े, प्रवीण अड़की ने उपस्थित थे। वाड़ी पुलिस ने हाल ही में वाड़ी थाना क्षेत्र के 10 खोए हुए मोबाइल फोन बरामद किए हैं। उपरोक्त विषयों पर प्रस्तुत पुलिस स्टेशन वाड़ी नागपुर शहर में मोबाइल गुम होने की शिकायत प्राप्त हुए तो पुलिस स्टेशन वाड़ी में कार्यरत अधिकारियों और कर्मचारी ने कुल 10 आईएसएम के मोबाइल का पता लगाने के लिए अथक प्रयास किया और कुल 10 मोबाइल धारकों को पुलिस स्टेशन बुलाकर सौंप दिया। ये कार्रवाई पुलिस उपायुक्त जोन नंबर एक लोहित मतानी के मार्गदर्शन में पुलिस सह आयुक्त एमआईडीसी डिवीजन विजयलक्ष्मी हिरेमठ, वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक ललिता तोड़ासे, पुलिस निरीक्षक अपराध भरत करहाड़े, कांस्टेबल अजय पाटिल, राघोजी चिलघर ने सभी मोबाइल धारकों को दिए। मोबाइल धारकों ने वाड़ी पुलिस को धन्यवाद दिया। वाड़ी पुलिस इसे वापस करने के लिए सफल रही।
तो NagpurHulchal में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।